हेलो फ्रेंड्स, आज हम उबले आलू का ऐसा अनोखा नाश्ता बनाएंगे जो बनाने और खाने में इतना आसान और टेस्टी है कि एक बार बनाएंगे तो हमेशा बनाना और खाना पसंद करोगे। और आपने पहले कभी कहीं नहीं देखा होगा ऐसा नाश्ता जो बड़े से लेकर बच्चों तक सभी को पसंद आने वाला है। इतना टेस्टी और लाजवाब बनता है ये नाश्ता। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Monika's Home kitchen में। तो चलिए इस नाश्ता को हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले आधा कप पोहा लिया है। आप कोई सा भी पोहा यहाँ पे ले सकते हैं, पतला मोटा कोई सा भी जो भी आपके पास रखा हो। उसे अब हम इस मिक्सी के जार में डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम पीस लेंगे। तो हमें इस तरीके का यहाँ पे इसे पीसना है, दरदरा सा टेक्सचर होना चाहिए। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ हाथ से, इस तरीके से। हमें ज़्यादा पतला इसे नहीं करना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे हम उबले हुए आलू लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पाँच से छः उबले हुए आलू लिए हैं। इसे अब ग्रेटर से हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन इसमें आलू के जो बड़े टुकड़े हैं वो ना रहे। ये नाश्ता जितना सिंपल और इजी बनने में है, उससे ज़्यादा कई ज़्यादा खाने में टेस्टी और लाजवाब लगता है ये। तो चलिए यहाँ पे देखिए मैंने सभी आलू को जो है ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे ये पोहा जो हमने पीस लिया था पहले ही। तो अब यहाँ पे हम साथ ही साथ डालेंगे आधा कप अरारोट। तो यहाँ पे हमने आधा कप पोहा लिया है, आधा कप अरारोट लिया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी। आप चाहे तो इसकी जगह धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप चाहें तो इस नाश्ते को पूरा चावल के आटे से भी बना सकते हैं, या फिर पूरा अरारोट से भी, या फिर आप थोड़ा पोहा और जिस तरीके से मैंने इस नाश्ते को बनाया अरारोट और पोहा मिक्स करके, उस तरीके से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पर आपको अरारोट कम ज़्यादा लग सकता है क्योंकि वो आपके आलू में मॉइस्चर कितना है वो उस पर डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने अरारोट दो तीन चम्मच और लिया है क्योंकि आलू जो है अभी बहुत ही ज़्यादा गीला है। तो ये देखिए हमें इस तरीके का डो बना के तैयार कर लेना है। अब अपने हाथों में हम थोड़ा सा ऑयल लगा के अपने हाथों को जो है ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें से हम पेड़े जितना पोर्शन लेके दोनों हाथ चलाते हुए थोड़ा सा टाइट बॉल सा हम बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम सभी नाश्तों को बना के रेडी कर लेंगे। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो गैस पे इस तरीके से एक पैन चढ़ा के उसमें हम पानी रख देंगे गर्म होने के लिए और उसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और एक बड़ा चम्मच तेल। और जब पानी जो है हमारा अच्छे से बॉयल आ जाए इसमें और गर्म हो जाए तभी इस बॉल्स को जो है हमें इसमें डालना है। एक एक करके इसे हम सभी बॉल्स को इसमें डाल देंगे। ठंडे पानी में इसे बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो ये नाश्ता जो है हमारा बहुत ही टाइट हो जाएगा। और इसे हमें पानी में तब तक उबालना है जब तक यह पानी के ऊपर अच्छे से तैरना न लगे। तो ये देखिए बॉल जो है पानी के ऊपर बहुत ही अच्छे से आ गया। ये देखिए साइज़ में भी कितने बड़े हो गए हैं ये। अब इसे हम क्या करेंगे ना, एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। आप चाहे तो इसे डायरेक्ट ठंडे पानी में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे इसी तरीके से ठंडा कर रही हूँ। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे फिर से हम एक पैन ले लेंगे या फिर आप कढ़ाई ले लीजिए और उसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल और साथ ही साथ यहाँ पर डाल देंगे एक चम्मच ग्रेट किया हुआ लहसुन का पेस्ट और इसे हमें तब तक भून भूनना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो यह देखिए इस तरीके से हमें इसे भून लेना है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच शेजवान चटनी और साथ ही साथ यहाँ पे हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच टमाटो केचप, एक छोटा चम्मच सोया सॉस, एक छोटा चम्मच रेड चिली सॉस। और अब इन सभी चीज़ों को इसमें एक से दो सेकंड के लिए अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने नाश्ता बना के रखा था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी चलाते हुए एक दो मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। दोस्तों, जो मेरे चैनल पर नए हैं, जो मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और यहाँ पे देखिए लास्ट में हम एक छोटा चम्मच तिल डाल देंगे, सफ़ेद तिल। और ये देखिए नाश्ता जो हमारा बनके रेडी हो गया है। ये आप बच्चों के पार्टी हो, छोटी मोटी घर में पार्टी हो, तो उसमें आप ये स्नैक के तौर पे सर्व कर सकते हैं। और आज की मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो मेरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं हम ऐसे ही अच्छी अच्छी नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के बाय बाय।